हालो डियर एवरिवन कैसे हो सब बिल्कुल बढ़िया तो चलिए बच्चों आज हम लोग बनाते हैं क्लास 11 यूनिट 12 ऑर्गेनिक केमेस्ट्री से एक्सरसाइज 12.2 का सॉलिशन बनाएंगे आज हम लोग 12.1 इसके पहले हम लोग नहीं बना लिया है आज 12.2 बनाएंगे और बनाने में असानी हो जाए हम लोगों को नमबर 22 फो इसको 5 माल लिजे और इसको 6 माल ले तो चलिए नमबर 1 है हमारा तो सबसे पहले देखिए जब आप पाई और सिग्मा बांड बताने चलते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपका जोब मॉलेक्यूल है वो कैसा है य देखिए C6 H6 है तो यह हम लोगों को पता है यह क्या है बेंजीन है बेंजीन है ठीक है तो बेंजीन का क्या स्ट्रक्चर होता है स्ट्रक्चर बना लिजे बेंजीन का स्ट्रक्चर ऐसा होता है ठीक है यह सभी जगा कारवन है और ऐसे अल्टरनेट पोजिशन पे पाई ब एक सिंगल बॉन्ड होता है ऑसी क्या होगा सिग्मा निर्ण होगा जहां पर मोर्देन बर्फ हो जाए तो वहां समझेगा एक सिंग्मा है कि बाकी जो भी बच गया वो पाई अगर यहां एक है तो एक पाई अगर दो रहता तो दो पाई तो पाई बॉंड कितना होगा वान टू थ्री तो पाई बॉंड थ्री ओके नेक्स देख लेते हैं में पटाक से अब देखें यह फिर से क्या है C6 H12 है C6 H12 तो यह किसके जैसा है यहां C6 H12 है तो इसका फॉर्मूला जब आप बठाएंगे तो किसके जैसा आएगा Cn H2n जैसा तीन हाइड्रो कारवन में आपको बताया हुआ है अलकेन अलकेन अलकाइन जिसमें से यह फॉर्मूला जो है यह किसका होता है अलकीन का ठीक है तो अलकीन में क्या होता है Cc के बीच डबल बॉंड होना चाहिए तभी अलकीन कहलाता है ठीक है यह चीज हमारा हो गया तो अब हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले स्ट्रक्चर लिखेंगे देखें कैसे रिखेंगे शे कारवन है तो पहले आप शे कारवन बना लिए एक दो तीन चार पांट छे बन गया अब देंगे भाइदो अबहते हैं सब्सक्राव गया कोस destruction कि काद दो पीक फ़िंग त Tech वह चुपांट आप्सक्रीफंज हम म्लीच अपिपर ल स्भी होगा उसके चार्त च्यास कान है तो पहले काद़ से वाट अठोल सब्सक्रांगे ऊचलमले का उन्हाट चाहिए तो यह पता होना चाहिए आपको तभी बनाने में असानी हो गया पूठी कर आप बनाएंगे तभी तो पाई और सिग्मा बॉंड बताएंगे न तो देखें यहां पर आपको दिख रहा है सिग्मा बॉंड ज्यादा है सिग्मा बॉंड कितना है मेरा इसमें दो बॉंड है तो 17 बॉन्ड हो गया और पाई बॉन्ड तो बेचारा एक एला ही रह गया पाई बॉन्ड एक ही है एक ही पाई बॉन्ड यहां परजेंट है ठीक है इस तरीके से बनाना है आपको question number next लेख लिए थर्ड नमबर पे है हमारा क्या CH2-Cl2 तो इसमें कुछ महनत नहीं है carbon लिख लिजे चारो तरफ से hydrogen है tetravalency आपको बार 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 बताया है tetravalency आपको carbon का पूरा करना होता है इस case में क्या है यहां carbon है तो carbon के दो तरफ hydrogen दो तरफ chlorine तो इसमें सिर्फ sigma bond है sigma bond कितना एक दो तीन चार लेकिन pi bond absent है pi bond नहीं है ठीक है pi bond इसमें है ही नहीं उसके बाद देखे आपका यह जो four number question है वो असान है four number में क्या किया है न कि देखे four number में ऐसा दिया है CH2 double bond C double bond CH2 तो इसमें क्या हो गया आपका देखे double bond दे रखा है यह जो h2 h2 है यह sigma bond होगा तो आप चाहें आपको convenient है तो ऐसे कर सकते हैं कि आप ऐसे कर लिजे बना लिजे इसको break कर लिजे ताकि आपको गलत नहीं हो आपका अदर्वाइस आप count कर सकते थे ऐसे 2 sigma 1 sigma 3 sigma 2 1 3 1 4 और 2 6 तो count कर लिजे sigma bond कितना हुआ आपका sigma bond 1 2 3 4 5 6 और यहां आपको दिख रहा है pi bond कितना है हमारे लोग का pi bond 1 pi bond 2 pi bond तो pi bond हो गया हमारा 2 तो इस तरीके से आपको करना होगा देखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा जैसे अब देखें next question है CH3 NO2 है ठीक है CH3 NO2 है तो देखिए CH3 NO2 तो इसको कैसे करेंगे तो C है तो C के H3 है यानि Hs तो आपने लिख दिया तो sigma bond पता चल गया अब देखें NO2 का structure होता है इस तरीके से O ठीक है तो यहां आप क्या देख रहे हैं कि sigma bond कितना हो गया एक दो तीन चार पांच तो sigma bond पांच आपको पूरा तरह से knowledge होना चाहिए structure का है कि structure कैसे बनता है जैसे देखें nitrogen के पास क्या होता है उसके उसके outermost orbit में पांच इलेक्टान होते हैं तो दो के साथ यहां sharing हो गया ठीक है एक इधर sharing हो गया तो दो और एक तीन हो गया और यहां जो लोन पेर रहता है वही coordinate bond के थुरू oxygen को देता है यह लेविस डॉट structure में बताया जाता है आप लोगों को यहां लोन पेर जो रहता है तो यहां पर पाई बॉंड फिर बेरा कितना हो गया पाई बॉंड इक्वल्स टू एक ही पाई बॉंड आपको दिख रहा है एक पाई बॉंड हो गया मेरा structure आना चाहिए तभी बनेगा ठीक कार्बन के साथ oxygen डारिक जुड़ेगा ना तो डबल बॉंड से जुड़ता है ठीक है और रहता तब सिंगिल बॉंड से होता है एक अकेला है तो यहां पर एन देखे सब को तोड़ तोड़ के लिखे आपने तो होगा कहना कि आप सिग्मा और पाई में कंफ्यूज हो जाई कि आपको सिग्मा भूल जाएंगे आपके इतना है ऐसे तोड़ के लिख दिया पूरा-पूरा मत पूरा स्ट्रक्शर को ब्रेक कर दिया अब यहां पर काउंट कर लेजिए सिग्मा बॉंड कितना हुआ हमारा देखे एक दो मैंने कहा है दो बॉंड है एक सिग्मा है दुस सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन के साथ ताकि वीडियो जिस परपस से बनाती हूं मैं आपको आप तक पहुंचे वीडियो जिसके लिए बनाती हूं तो उसके लिए जरूरी क्या है आपको सब्सक्राइब करना होगा और बैल आइकन को दबाना होगा ताकि वीडियो आप तक पहुंच सके और